इंगाइस वेलकम बेख टू माई चैनल हुई हई जैनल हृ रटी नमस्ते हम आ गया है आई गया है जाहिव सी भार और रिडिंग लेका है रीडिंग का टॉपिक रैंडम रिडिंग है जो कि हमारा फिपरिंट टॉपिक है कि क्या बोले बुलने को तो मतलब चोड़िये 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 तो जी बुखार हो रहा है आपनों के कहने पर जैसा जैसा आपने बोला द्रग काड़ा पीने को और परसिटमॉल कि सब खाया किया है कल अच्छे से अभी भी किते हैं और फिलिंग दे रहता हैं बूल जाएंगे नहीं तो मैं कुछ भी यान में रहता है अच्कों तो आगे में करको दो कि मैं आपने जाएंगे धिला कर छाम में किते हार जागैं। ह हार इंड एंड़ किते हैं जा है अग उता हैं एंडने तो आग्टों एंड़ में हैं एंड़्च प्ना तो दमाटक्शência सबबस्ट मysł vision बाट्स्कले er एंज़, मुण leहां. तो लग आपैंड़ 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 लग दो लोगा है वे वे उन्हाँ प्रिधा निएवचर निएफ़ लाह उन्हाँ लोगाई। अच्छी के तो जिए बीदाशल नहीं रिजाशला अच्छी बालता के अवाते हुड़ से जड़ परिभा नहीं है कि यह हाँ है कि आप कि वाइब्रेशन दू रखें इन्हीं है इसमय कुछ याउल रही है है तो यह जो फुल मून आ रहा है और जो न्यू मून आने वाला है यानि दिवाली के टाइम पे आमावस पे आप लोगों पे बहुत डरा नहीं चाहते हम किसी को लेकिन है कुछ लोगों ने प्लैन कर रखा है कि आने वाले दिवाली पे जब काली पुजा होती है तो कुछ लोगों ने अपने पंतलब कुछ बहुत ही खराब मंसुवे तियार कर रखे हैं आप लोगों को बरबात करने के लिए बेसिकली यहां पे ब्लैक मैजिक वाली एनरजी हमने हीलिंग बोल पे ग्रैप किया है तो बहुत सारे लोगों पे बहुत ज़ादा इविल आई बहुत ज़ादा ब्लैक मैजिक जो है आने वाले टाइम पे होने के आसार है हाला कि जितना ज़ादा आप हन्वान जाली सका पार्ट करेंगे बचे रहेंगे उस चीजों से ठीक है सब लोगों से निवेदन है पता नहीं किसकी अनर्जीज ग्राप की है लेकिन बहुत ज़ादा इविल आई और बहुत ज़ादा अन्वान्टेट लोग आपका बुरा सोचने के लिए बिलकुत तयार बैटे हैं और अपने जो मन्सूबे हैं वो पिलकुल प्लैंड कर रखे हैं कि आने वाली अमावस पे जो है वो आप लोगों पर कुछ-कुछ अपने खराब इंटेंशन्स खराब तंत्रविद्याओं का प्रयोग आपके लोगों पर कर पाएं ऐसा हमने ही लिंग बोल पर कैप्चर किया है देखिए आपको भी पता है हमको भी पता है पूरे कितना खराब कितना दुष्प्रभाव पड़ता है उसका कोई अंदाजा भी नहीं आप लोग लगा सकते हैं लेकिन वही है कि करने वाले तो देखिए करते हैं उनको लबता है कि नहीं होगा हमको कुछ नहीं होगा हम लोग पचे रहेंगे चुड़िये हमको ज्यादा कुछ बोलना नहीं है हम लीडिंग करते हैं दराने के लिए हमने कुछ नहीं बोला है है हीलिंग बोल में हमको समझ में आ रहा है आप लोगों की वाइप्रेशन बहुत हाई है इस समय और वाइप्रेशन से बोले तो आप लोग की एनरजी काफी आप लोगों की जो उर्जाय है न वो ऐसी है कि आप लोग सिर्फ और सिर्फ हर चीज में अच्छा ढून रहे हैं और जो आपके आसपास इर्द गिर्द जो बुरे नेगेटिव लोग है न उनमें भी आप अच्छा ही ढूनने के चक्कर में आपकी आखों के आगे परदा पड़ जाएगा नहीं आप देख पाएंगे कि उनके इंटेंशन के इस प्रकार के हैं कितने खराब इंटेंशन हैं तो कहने का मतलब है वही लोग जिनको आप बहुत अच्छा समझते हैं और जो एक नकाब पोस्ट लोग जो आपके सामने भूमते रहते अच्छा बंते र इन सब चीजों से मुखिया पहले ही परिशान है हम आपको क्या आराय देंगे बता ही है तो पहले ही मिमार पड़े हैं किया दिखते हैं कि नाइट ओफ पेंटेकल्स पेज ओफ पेंटेकल्स और चैरिट का कार्ड हमें दिखाई दिया है अब तक नह क्यां कि अनिया था कर दिखते हैं स्मुनिया तंगा किस पे भरुशा कर रहे हैं, कौन आपका अपना है, कुछ पता ही नहीं चल रहा है जीवन में ऐसी दुविधा जनर परिस्थितियों में हम लोग फसे हुए हैं ना ओवियसली हम अपनी भी बात कर रहे हैं कि इसके इरादे कैसे हैं कि यह इतना बुरा कौन सोचता होगा किसी कर्मा बिलीवर्स के बारे में इतना खराब और ऐसा क्या किया होगा हम लोगों ने जहरी सी बात है हम सोच रहे हैं सोचना की तो चाहिए ना इंसान होने के नाते और इसके इंसान हैं लोग सोचना चाहिए कि इसा क्या किया है कि लोग हमारे पीछे पड़े रहते हैं क्या किया है हमको काहिया नहीं आता कि हमने कभी किसी का कुछ गलत किया हो रहा है कि अब आपकी तरफ से भी हम सोच रहें कि कर्मा भी निवाज है ना आप लोग जाहिर सी बात है कि क्या किया होगा आप लोग में ऐसा है यह हमने ऐसा कि आप अप कि अप कि अप कि कि हिखक देखाई दिया था भी थोरे दें कैलमने गुला था ना कि अप एक से भले दो जिसको बोलते हैं ने नियुक प्राणियों में नहीं नहीं बलत मतलब मत निकाले, एक से बलत दो मतलब, सम्वेर आपकी लाइफ में आप two sources of income attract कर रहे हैं, हो सकता है, भाई, उस लोग बोलेंगे, यहाँ एक source नहीं आ रहा है, आप दो-दो source की बात कर रहे हैं, टाइम-टाइम की बात होती है, ना हम क्या करें बगार, कल किसी नहीं को बोला, कमेंट पर, कि सबकी reading अलग कैसे आती है, टैरो रीडर्स की, अब क्या करें बताओ, अलग-अलग decks होते हैं, ठीक है, अलग-अलग collective लोगों की energies होती है, जो-जो लोग उनके चैनल से जुड़े होंगे, यह जो-जो लोग उनके tarot reading देखते होंगे, उन लोगों की energies ग्राफ करते होंगे, है ना, अब हमारे जो viewers है, karma believers, यहाँ पे हम karma believers की energies ग्राफ करते हैं, किसीने किसी की energies ग्राफ करते ही होंगे, है किसीने पूछा, कुछ बुरा मानने वाली बात नहीं है, नॉर्मल पूछा कि उनकी जग्या सामन में रही होगी न तभी उन्होंने पूछा कि हर टेरो रीडर की रीडिंग अलग कैसे होती है अब आप अगर रीडिंग करेंगे तब आपकी भाई अलग करेंगे आपके बहन अलग रीडिंग करेंगे सब की रीडिंग अलग होती है ल और देखिए बिल्कुल सेम आ रही है तो मतलब यह चीज शायद ऐसा होने को है जाहिर सी बात है कलेक्टिव की रीडिंग अगर सेम आ रही है बहुत साथा सिमिलर एक टैरो रीडर के दूसरे टैरो रीडर से रीडिंग मेल जो लखाते भी आ रही है जाहिर सी बात है कि कुछ कुछ तो ऐसा होने बाला होगा ना तभी तो ऐसी अनलजीज आ रही है तो अधिकल्स के बाद टू अफ कप साहा है यह जो मल्टिपल सोर्स ऑफ इंकम आप अपट्रेट कर रहे हैं इन में से यह आप अपने पार्ट्नर के अथा कुछ करने पर सो सकते हैं कोई भी है कि ज्यादा थो लोगों के लिए कोई रिलेशन और जिसमें आप किसी के साथ मिल कि कुछ काम करके शाथी अभी करने का प्रोग्राम बनाएंगे कि कि अ key there यहां कितने लोग हैं जो इस समय के दौरान बस ज्यादतर समय सिर्फ और सिर्फ सोचने में व्यतीत कर रहे हैं सोचने में मतलब सोच रहे हैं बस चाहे उसको आप manifestation कहें कि thinking है बस सोच रहे हैं कुछ plans कुछ life से related कुछ भी मन में कोई भी circumstance कोई भी situation हो सोच रहे हैं बस सोच रहे हैं लेकिन action का नाम और निशान नहीं है सिर्फ सोच रहे हैं कि आ कहीं जाके जो है gym join कर लेंगे weight loss कर लेंगे morning vocals से start करेंगे ये कल कब आएगा कुछ नहीं बता है कि वह शुब मूरत कब आएगा कुछ नहीं बता है बस सोच रहे हैं कि यह कर लेते हैं वो कर लेते हैं चलो MBA के form भड़ देते हैं इसे कितने लोग हैं जो कुछ सोच रहे हैं बस कुछ करने का सोच रहे हैं लेकिन कर नहीं रहे हैं करें लोग एक भी अक्षण ओरियंटेट काड नहीं है संभेर हमें लगता है कि आपकी गलती नहीं है इसमें मून का काड है ना मून जो होता ना वो सोचने में जादा टाइम निकल जाता है उसमें लेकिन फ्लाणिंग्ण उसकी उसकी होते वालू उनिवर्स की गोण की वो उसी चर suffersle planning करते हैं जब आप कोई action नहीं ले थ्री आप सोर्ट्स क्या हो रहा है क्या हो रहा है दिए हर चीज का जो होता है ना क्या बोलता हूं उसको हर चीज का अपनी हार का जो ठीक रहा है ना वो किसी और पर फोड़ने से अच्छा है अपनी गलती मान दीजे कुछ टाइम से एंजल आंसस में भी फर्गिवनेस आ रहा है ना यहां पर किसी पर्टिकुलर प्रानी को माफ करने के अलावा आपको खुद को भी माफ कर देना चाहिए और अपनी गलती मान देनी चाहिए कि आपसे गलती हुई है छोटे नहीं हो जा अतना महान व्यक्तित्व होता है हर्मिट का उसके कपडों पर या उसके रहन सेहन पर या उसके सफेद दाड़ी पर मत चाहिए हर्मिट का काड एक बहुत सेक्रेड काड होता है वो एनरजी आपकी है त्री और सूर्स के बाद फाइव पंटेबल्स तो नहीं किस बात की आपको hopelessness है अलांकि vibrations आपनों की बहुत हाई थी healing bowl पर devil energies हो सकती है खेर वो तो दिख चाहिए का कार्ड में हो तकर जाए अब अगर toxic wisdom. तो हो सकता हो फोड़ो सा negativity आपके ओपर हा भी ओटै हैंदो से हवो तो हगे यह हारट चीज के हाद है फूरी जंदगी नेजगटिव रह सकता है ना पॉजिटिव रह सकता है और लगता है कि हम पूरी जिंदगी पॉजिटिविटी के साथ रहा है कि कार्ट लेंगे इंपॉसिवल है भाई नहीं होता है आपके आसपास के लोग आपको नेगेटिव करेंगे चाहे एक पल के लिए ही हो लेकिन होगा तो हर चीज का जो दो पहलू होता है न उसको मेंटेन करते हुए चलने के आवशकता होगा लेकिन वही तो मेंटेन नहीं हो पाता है जाहिर सी बात है तब ही तो अब एक डिटिंग देखते हैं टू अफ कॉप्स भी आया है यहापे लवर्स भी आया है यहापे इस कनेक्शन में वैसे भी आपको कहीं का नहीं छोडा है अभी लाइफ में आप एक और सेक्रेट कनेक्शन जिसको बोलता है और वह भी उस समय पर जब आपके ऊपर इतनी जादन नेगेटिविटी आवी है आपकी vibrations high है तो क्या हो गया high है तो कौन सा तीर मारा है आपने vibrations high करके कौन सा तीर मारा है आसपास के लोग तो negative है वो होने देंगे ये connection आपको union में आने देंगे लगता है आपको हमको frustration क्यों होती है जाहर सी बात है हमको frustration क्यों होती है जाहर सी बात है reading आती है सब कुछ ठीक ठाक चल रहा होता है अचानक से कुछ भी आसा आजाता है हम खुद ट्रिगर हो जाता है यहाँ बैटे-बैटे negative energies बहुत जादा है आपके आसपास ठीक है जो कि आपको union मैंने नहीं देंगे लेकिन जजमिन का काड़ है यहाँ चलिए तुला राशी साइन्स पर फोकस मत कीजिए यहाँ पर पाइसीज भी है जमिनाई भी है और भी बहुत सारे यहाँ पर यह जुजम्ड आया है ना ये हमको समझ में आ गया है यह क्यों आया है आप linear से बहुत सारे लोग कुद आइस्टा को मफ नहीं किया है हम से कुद को जम्यदार मानते हैं हर चीज का हैं कीज मानिया है हैं मानिये यार मानिये आपने आपको जम्यदार मानिये यह हम लोग है बिल्कुल है ठीक है के सब बड़े-बड़े हैं मैं चोर इनप ठीक है इस की संगति और किसी की मंगति यह यह बाते ये बचकानी बाते होती हैं, जो शोभा नहीं देती हैं, कोई किसी को आप लोगे बोलेगे ना भाई, उसकी वज़से ऐसा हो गया, या उसने ऐसा कर दिया, रहे भाई, चमत से आपको जो है, दूद पिलाया था, किसी ने सिखा दिया यह सब कुछ, और आप सीख गए मतलब कोई कुछ आपको बोलेगा, तो आप वो करेंगे, कोई आपको बोलेगा भई, गोबर खा लो, गोबर पर अपना मूँ डाल दो, आप डाल देंगे, पूए में कूछ जाएंगे, जाहिर सी बात है, ये जो संगती और ये जो कुसंगती, ये जो शब्द होते हैं, इन तो लोग रोज, पैच अप, ब्रेक अप, बड़े, एन्वर्सरी, हर चीज मना रहे हैं, तो आपका भी तो डेली, यार आप लोग डेली भी तो ग्रोव कर रहे हो न, या पांच साल के ही रहेंगे, जिन्दगी भार, 16 और 60 में फरक करना कब सीखेंगे, मैं समझ में नहीं लोग जो होता है न, उनको ऐसा लगता है कि हमेशा वो लोग 16 के ही रहेंगे, तभी 60 के नहीं होगे, अरे भाई कौन सा मर्थवल खा क्या आए हो, बाल काले कल लेने से सूपर वैस्मों 33 लगा लिया, तो क्या बिलकुल आप जवानी आ गई आपनों की, 60 यर्स के कभी नही हमेशा स्वेट 16 लोग competतीश है, अरे हमेशा स्वेट 16 लोग जनको लगता है कि वह हमेशा स्वेट 16 लोग की रहेंगे, ठीसा बड़ा वकाउन 2 ले 6 उनने दिका है 17Sud के कमेमेशा सारा बुडहापा हं लोग गवाई हे ता है अज़ा बड़े हो अबी तक शादी नहीं हु खुद 60 पर हैं, कबर पर पाउं लटके हुए हैं, खुद 60 पर 65 पर हैं, ठीक है, लेकिन दूसरों के उमर दिख रही है, कि अरे, गुजर गए, अरे, उमर हो गई थी ना, उनकी गुजरने के उमर दी, तुम अपने आपको भी तो देखो यार, तुम किसको क्या बोल रहो हो, अपने शब्दों पर शब्दों के इस्तवाल करना नहीं है अभी तक, तुम अनुजर, बॉलना है, एक पेरेंट्स जो होता ना, जो पेरेंटिंग जिसको बोलता है, उसमें बच्छों को सिखाते हैं ना, कि बटा ऐसा नहीं करना, नो, बोलते हैं, ठीक है, येस, ले लो, कोई कुछ दे रहा है है आप क्यों सित्खाते हैं कि कि बाहर Morma वाला कुछ खाने को दे उसको नहीं बहने रे ना है कुछ雷्ट सब्सक्राइन की आ पड़ा तक कि अब भीन szohla am वो लोग बोलता है रहे भाई कौन आया था पेरेंट्स पी ऐसी पेरेंटिंग है बताओ ठीक से बताया भी नहीं बच्चे को संभालना नहीं आता तो बच्चे पैदा क्यों करते हैं सब संभालना ही नहीं आता है ठीक है घर में बताओ हमारे तबाही मचा के गया है शुकर है क्या करना है सोसाइटी कुछ नहीं आपने आप जhूट मत बोलो सज्टो यह की सोसाइटी क्या बोलती है सोचती है फरक पढ़ता है आपको लगता है जैसे आप बहार गए, वहाँ पर क्या इमेज बनेगी, अरे भाई, दुर्गा पूजा में देख लो ना, दुर्गा पूजा में लोग जाते हैं, कितने सारे लोग मिलते हैं, हम गएते, ठीक है, अपने experience ही बताते हैं, बोलने का तरीका क्या होता है, कि अरे, ये इतने लोगहते हैं, बहुत बड़े हो गए, बहुत बड़े हो गए हैं, फिर दूसरे ही बल क्या पोलते हैं, क्या कर रहें आज कल, मताब पूछना है, भूछना है, live story में, life history जाननी है, ठीक है, ये देखो, हमारी नाती है, ये अमारी पोती है, तब मिनी की तो एज की है, हमारी बेटी की मीनी की एज की है इदको छे साल की तो बेटी हो गई इनकी कहना क्या चाहते हो प्लीज इलापुरेट एक तरह से जलील कर रहो ना लानत पोतरों ना हूं पे की मीनी की एज की हमारी डॉर्टर है हम तो नानी दादी बन गए है मीनी की एज की हमारी डॉर्टर है उनक वहारी डॉटर की जो है छे साथ साल की बेटी है देखो कि कहना क्या चाहते हो कि इसी का दिल दुखा के खुछ रह लोगे कोई पूजा में तयार होके अच्छा कासा बाल बनाके गया है कि पूजा में गया है दुटर मा प्रार्टना कर रहा है और आप लुगो की स्टेटमनेंक्स किसी को कितना हर्ट करेगी कभी सोचते हो या नहीं सोचते हैं उसको फाड़े नहीं हाता कि दूसरों के लाइफ में इतना कोश्ट मॉर्टम करना को कि डिपकत है इतना दिलचस्पी है हमारी जिंदगी में कि दो वक्त का खाना दोगे तुम हमको तेवल में दो वक्ती रोटी आ जाएगे हमको खाने के लिए कि छोड़िये यह जजमेंट आया है तो घंटा जजमेंट यार कब आएगा जजमेंट है कियामत का दिन कब आएगा और है यह है कि फिर सकाड आया है मुन भी आदभी ऐस्स आपीरिस्ट benefited क्या करेंगे हुआ माल चीजमेंगे हेवलाल क्या प्रीस्तबनेंगे आछ युआ थ्री आफ पेंटिकल्स हम तो हर रोज रात को सोने से पहले यही दुआ मांगते हैं कि सुबह देखना ना पड़े सुबह ना देके हम भगवान कुछ ऐसा चमतकार कर देना कि ऐसा सुए ऐसा सुए उठे ना सुबह कि वही मनोर सुबह दिख जाती है फड़ से हम देखता रहे हम जिन्दा अभी तक शिटिया ब्ला बुरा हुए एक तो फुर वक्ष्ट पड़ ढ़ दोदेखता है वहीं है फुर प्रवप्स कर दोदेखता है गुड लग चार्ब यह वह वाला काड हें बी लग होगो जोगे कि उप्ट भूल्ड नहीं कि जप्ट॥ दो वर्ड बहुत सारे लोग सापसी जी बात है बहुत सारे लोग बहुत सारे मोमाया अटेच्मेंट छोड़के कहीं दूर चले जाएंगे कहीं दूर चले जाएंगे मतलब अपने फैमिली से बहुत ज्यादा दूर दिखाई दे रहे हैं दूर मतलब काफी जहां पर बहुत लंबा लॉंग एक बहुत लॉंग डिस्टेंस होगा आपनों के दर्मियान ऐसी अनरजी से घंबरानी की बात निया चोड़के नहीं जा रह है गुडलग चांग वर्ल्ड और कोजी बिच बहुत सारे लोग यहां पर इसे बहुत सारे बैगेज मन में सब कुछ दफन करके एक दूसरी दुनिया बसाएंगे कहीं पर बहुत दूर अब चाहें आप इसमाले में चले जाए या किसी दूसरी कंट्री में दूसरे बिल्कुल टोटली डीटाजड डीटाजड मतलब मतलब अपनी फैमिली से भी आप लोगों को बुक को इतने सताय गए हैं जादा तर लोग यहां पी इतने सताय गए हैं कि अपिवा पूरा जो अटाजमन्ट हम हमाया है वो विल्कुल लाइफ से बिल्कुल हट रहा है अके słu okay लोनस पार करिए हमने आपको बोला था कि पूरिये आपकी याप का जेजमेंट यी कैसा जेजमेंट दाप हरे जिट्धी मिल्विनञा चाहिए ओवा आपको मिलेJean बर-बर के ज्यादा सोचिए मत ठीक है टेन ओफ कप्स हैपी फैमिली लेकिन हमने अब लिए आपको क्या बोला था आप लोग एक हैपी फैमिली बनाएंगे तब बनाएंगे जब आप अपनी फैमिली से खुदी दूर हो जाएंगे बहुत सारे टॉक्सिक लोग आपके आस प अंदर ही अंदर एक चीज आपको तकलीव देती है कि हर किसी की फैमिली वैसी सपोर्टिव नहीं होती है कि आपको लगता है कि आपकी फैमिली आपको पूरा सपोर्ट करती है हर चीज में आपको आगे बढ़ने के लिए प्रेड़ित करती है प्रेड़ना देती है बहुत स अगर आप अकेले हैं भी तो भी कोई दिक्कत वाली बात होनी नी चाहिए क्योंकि लोनस पात में हैं भीर में आप हमेशा से अकेले ही हैं अपनी फैमिली पे भी तो आपकेले ही रहे हैं आपने जो भी किया अपने आप से किया अकेली किया है एक फैमिली सकोर्ट बहुत सारे एक्षन का टाइम तो देखिया आ रहा है जज्मेंट के साथ आ रहा है बहुत सारे लोग पिल्कुल एक अलग ही अलग बहुत लॉंग डिस्टेंस में जाके सब कुछ छोड़ चाड़के बिल्कुल अलग निकल जाएंगे ठीक है अपनी मंजिल खुद तय करेंगे अपनी डे जज्मेंट का टाइम है और ये वो जज्ज्मेंट है जब आप एक नया चाप्टर लिखने वाले हैं जिसमें लोग देखें या ना देखें लोग आपकी तारीफ करें या ना करें आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा जाहिर सी बात है हमेशा से आप सोचते थे कि भाई हम कुछ ऐसा करके दिखाएंगे कि लोग देखते रहे जाएं अब आपको लोग देखें या ना देखें आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा ये जज्ज्मेंट है वो इसलिए क्योंकि अब आप इतने स्पिरिचुली अवेकन हो चके हैं कि अगर कोई आपकी तारीफ करता है है तो भी आपको फर्क नहीं पड़ेगा कोई आपको बढ़ाई करता है तो भी आपको फर्क नहीं पड़ेगा लोनस पाहँं है मिल्कुल इस घर्मिट केनर्जी नहीं आई लेकिन हां में लग रहा हÝ कि बहुत ज्जादा आप लोग ठक चुके हैं एक्मोश्ञ बनाया जा रहा है आगे भी आपको इतना स्ट्रॉंग बना दिया जाएगा बिल्कुल एक पत्थर की तरह मस्बूत हो जाएगा मतलब जाके आप किसी को अगर हग भी कर लेंगे ना या किसी से टक्रा जाएगे ना तो उसको दर्द होगा क्योंकि नरम नहीं रहे आप मतलब जाती ही बस अपना सिर ठोग देंगे ना तो जो है छाले पड़ जाने है सामने बाले के आप इतने पत्थर पूरा समझ रहे हैं कितने हार्ड कितने बिल्कुल रॉक जैसे मांटें जैसे हो जाएगे आने वाले टाइम पर ज़रा स अपना सर ठोग देंगे तो उसको भी जो अपनी मर्जी से जब मर्जी मसल देंगे इसको तो आप नहीं रहे हैं ठीक है सक्त हो रहा है आगे आने वाले टाइम पर और सक्त हो के बिल्कुल ऐसा हार्ड सॉलिड रॉक बन जाएंगे कि बस तोड़ना तो दूर कोई टक्रा जाएगा तो उसका सर पूड जागा ऐसे एनर्जी जाएं आज आपके जस्ट कल पर सो दशारा कल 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 दशारा गया है हमारा तो इधर कली डिसर्जन हुआ है और आज ये रिडिंग आई है 14 अक्टोबर को जितना रेजोनेट होता होतना लीजेगा वाकी जाने कीजेगा आपके अंदर का जो प्यार है ना वो आप दे देके आप पूरी तरीके से खाली हो गया है ठीक है पूरी तरीके से यू आर एमटी ना तो अब क्या होगा वो भरेगा फिर से वो फिर से भरेगा लेकिन टाइम लगेगा तो टाइम कितना लगेगा यहाँ पे कुछ भी ऐसा हमको नहीं दिखाई दे रहा है एस ओफ कपस है टैन ओ कपस के साथ अब ही आपकी एनरजी ऐसी है जहां पर आपको यूनिवर्स की तरफ से पुछ है there is an urge, there is an purge कुछ भी आप बोने उसको लेकिन फैमिली से detached आसपास के लोगों से सब चीजों से detachment जरूरी है और वो ही वापस से आपके अंदर प्यार दुबारा से भारा जाएगा नया चाहे वो चील का हुआ का हो मतलब बोला जाए नेचर की तरफ से प्यार कि अब इनसानों से बहुत डिटाच हो जाए शायद आप करें तो नेचर से करें नेचर से जान्वरों से ठीक है प्यार आपके अंदर उन सब चीजों से भरी जाएंगे बहुत ही अजीब हो करी और जिसके लिए बिए ऐसी आई जो आया है वो तो हम बताएंगी ना जाहिर किसी बात ही ये वीडियो भी हम अप्लोड करेंगे ही जब इतनी देर से बना रहे हैं तो वीडियो अप्लोड करने के लिए बना आया है गुला खराब है को खा रहे हैं हमको खासी है अब जैसा यह आपकी रीटिंग है ठीक है लेकिन सबसे अची बात हमको यह लगी कि आप कितने भी हर्ट हों लोग आपको हर्ट करना नहीं चोड़ रहे हैं अभी लेकिन उसके बावजूद भी आपकी एनर्जी जैसी है कि आपने किसी को हर्ट नहीं किया भी था यार सच में यार कर्मा बिलीव इस कितने अच्छे हैं यार लोग आपको छील चाल के निकल जा रहे हैं और आप लोग पता नहीं इतना गिविंग एनर्जी इसमें रहे हैं कार्पेट की तरह बिच रहे बिलकुल हैं दम गुड़िया आप लोगों का लेकिन आप लोगोंने जो है अप समय निकाले सोचने से कुछ नहीं होगा अगर आप सोच रहे हैं सोच रहे हैं उससे कुछ होगा नहीं कोई नतीजा नहीं निकलेगा परयाप्त यानि अरे भाई परयाप्त क्या एक छोटा मोटा भी नतीजा निकले हैं यहां पर आपको यहीं बोलेंगे कि थोड़ा अपन बड़े वेटे सोच रहे हैं एक्षिन और कुई स्टेप लेने का कुछ भी नहीं है अर्फिन सोच रहे हैं और वहीं पर आपका एक अप एक पार्टनर भी अट्राइट कर रहे हैं कोह ऐसा पार्टनर जिसके साथ आप आगे लाइफ में कुछ क्रिएट करेंगे नया कुछ करेंगे लब रिलेशन्शिप का एनरजी भी हो सकता है क्योंकि हमने आपको बोला था कि टू अफ कपस और लबस का कार्ड था वाँ पे कार्ड में तो अवह ने किसी आर के साथ में आपको नहीं होता कि प्रस्कार प्रस्क्राणि आट कि बीजहन संस्पर आसा अंशमान के साथ जिन्दगी विटाने का सोचा क्या कि आयाधा है का अपत्ता है 50 overall time फिल्म ही है उम लोहों की जिंदगी की और निर्देशक इसके डिरेक्टर भी कोई इम्तियाज अली या अपकरण जोहर तो है नहीं बहुता सखेगा कि भई फुलान इंसान के साथ ही तुम जीवन में आके बढ़ोगे फुलान इंसान ही तुमारी डेस्टिनी में नहीं होता प्रैक्टिकल एप्रोच रखिये रीडिंग को रीडिंग की तरह लीजे जितना रेजोनेट होता उतना लीजे बाकी जाने दीजे जबरदस्ति अपने उपर कुछ भी थोपने की ज़रौत नहीं है और क्या करेंगे ऐसे इंसान को अपने लाइफ में लाके जो आपके बु हम तो हमेशा ही गलत भोते हैं मुखिया तो इस अलबेस रॉंड छोड़िये खुछ रही है आबाद रही है अस्तर रही है साथ रही है डोगोड़निसी वहरी कॉट पैस्वी अबरिवन हमारा आशिवाद भरबात है कि द्वाया दीजिए द्वाया लीजिए ठीक है यह बहुत जरूर यह कि गटिंग भाइड बliest कि आरके आहिए ज़रूर रिसूर्स नाम बता देते हैं कल आक्ष रिडियेट है जिन लों को प्लास लेना है जो लोग सिखना चाहते हैं वह में कॉंटैट कर सकता है आपको सब सारी डीटेल्स में जाएगे कर लाज दीट है तो चलते हैं अभी के लिए बस इतना है बाई